नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं ज्ञान दीपक भाग दो, षष्ठम पुष्प, श्री राम शरणम मम। आइए पूरी एकाग्रता और तन्मयता से ज्ञान दीपक प्रसंग में अंतःकरण की शुद्धि के लिए जो उपाय बताए गए हैं, उन्हें हृदय में धारण करें। काकभुशुंडी जी से गरुड़ जी ने यह पूछा कि ज्ञान और भक्ति में क्या अंतर है, और तब उन्होंने इस ज्ञान और भक्ति पक्ष दोनों का वर्णन किया और प्रारंभ यहाँ से किया कि जीव वस्तुतः कौन है। उत्तर दिया गया, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। जीव तो वस्तुतः ईश्वर का अंश ही है और जो लक्षण ईश्वर के हैं, स्वाभाविक रूप से वे जीव में भी विद्यमान होने चाहिए। पर व्यवहार में तो नित्य यही दिखाई देता है कि जीव के जीवन में न तो निर्मलता है, न आनंद की अनुभूति है और न तो उसे नित्य चैतन्यता का भान ही हो रहा है। ऐसा क्यों हुआ? हम ईश्वर के अंश होते हुए भी दुखी क्यों हैं? चेतन का अंश होते हुए भी हम अपने आप को जड़ मानने की भूल क्यों कर बैठते हैं? परम निर्मल ब्रह्म के अंश होते हुए भी हम में मल कैसे आ गया? तब एक रूपक के माध्यम से एक सूत्र दिया गया और वह सूत्र यह है कि जो चैतन्य जीव है वह माया के बंधन में बंध गया है। जैसे कोई गांठ यदि उलझ जाए तो उसको सुलझाने के लिए आपको प्रकाश की आवश्यकता है। जब तक हम ज्ञान का दीपक जला करके अंतःकरण में जो गांठ बंध गई है, जो एक उलझन आ गई है, जब तक उसको खोलने की चेष्टा नहीं करेंगे, तब तक हमारे अंतर जीवन में सच्चे प्रकाश का उदय नहीं होगा और जो ग्रंथि है उसका उच्छेद नहीं होगा, वह नहीं खुलेगी। अतः एक रूपक के माध्यम से यूँ कहा गया कि आइए हम लोग अपने अंतःकरण में एक दीपक जलाने की चेष्टा करें। यदि समग्र ज्ञान दीपक प्रसंग को संक्षेप में सम, समझना चाहें तो इसका अभिप्राय यह है कि बुद्धि में भी दोष आ गया है, मन में भी दोष है, चित्त भी दोषों से आक्रांत है और अहंकार परिच्छिन्न होकर विद्यमान है। यूँ कह लें कि ज्ञान दीपक का मुख्य तात्पर्य यह है कि हमारी बुद्धि कैसे सुधरे, हमारा मन कैसे पवित्र हो, अपने चित्त के संस्कारों पर हम कैसे विजय प्राप्त करें और हम अपने अहम को किस रूप में परिवर्तित करें। इस संदर्भ में पिछले कई प्रसंगों से मन की चर्चा चल रही है। मन के साथ जो समस्याएँ जुड़ी हुई हैं उनका समाधान कैसे किया जाए, इसको संवाद के रूप में मैं प्रस्तुत करना चाहूँगा और वह प्रसंग है अयोध्या कांड का प्रारंभिक भाग।
महाराज श्री दशरथ ने संकल्प किया कि श्री राम को अयोध्या के सिंहासन पर आसीन किया जाए। गुरु वशिष्ठ ने सहर्ष अनुमति दे दी और रात्रि व्यतीत होते ही श्री राम का राजतिलक करने का निर्णय हुआ। अयोध्या में आनंद की लहर आ गई, परंतु उस एक रात्रि में ही क्या हो गया? जो कुछ हुआ वह सिर्फ एक रात्रि का ही खेल था। मंथरा के भड़काने पर कैकई जी कोप भवन में चली गई और महाराज श्री दशरथ से दो वर मांग लिया, जिससे राम राज्य बनते बनते उल्टी बात हो गई कि राम का वनगमन हो गया। इस प्रसंग की व्याख्या कई दृष्टियों से की जा सकती है, परंतु यहाँ ज्ञानदीपक के संदर्भ में इस पर विचार करेंगे। ज्ञानदीपक प्रसंग ज्ञान योग का प्रसंग है, जिसे हम पातंजल योग भी कह सकते हैं। यह योग का ही प्रसंग है। ज्ञानदीपक प्रसंग में कहा गया कि जोग अग्नि करी प्रगट तब कर्म शुभाशुभ लाई। महाराज दशरथ मानो एक योगी हैं। श्री राम और सीता जब सिंहासन के अयोध्या के सिंहासन पर विराजमान होंगे तब राम राज्य बनेगा। इसकी आध्यात्मिक व्याख्या श्री शंकराचार्य जी ने की। श्री राम साक्षात ब्रह्म हैं और श्री सीता जी मूर्तिमती शांति हैं। जब तक हमारे अंतःकरण के सिंहासन पर शांति सीता के सहित ब्रह्म राम विराजमान न हो, तब तक पूरी सच्ची सुख शांति जो राम राज्य में होनी चाहिए थी वह नहीं हो पाएगी। दशरथ जी राम राज्य बनाना चाहते हैं। इसका अर्थ है कि योगी अपने चरम लक्ष्य की ओर बढ़ना चाहता है, परंतु कैकई जी से बात होने के बाद उनका संकल्प पूरा नहीं होता। वहाँ प्रसंग है, कवने अवसर का भयउ गयउ नारी विश्वास, जोग सिद्धि फल समय जिमी जति ही अविद्यानाश। इसमें बताया गया कि महाराज श्री दशरथ की स्थिति उसी प्रकार की है कि जैसे योगी योग की सिद्धि की ओर बढ़ रहा है और उसी समय अविद्या माया के द्वारा उसके सारे संकल्प को मिटा दिया जाए। ज्ञान दीपक प्रसंग में आगे चलकर वर्णन आता है कि कहत कठिन समुझत कठिन साधत कठिन विवेक, होई धुनाक्षर न्याय जो पुनि प्रत्युह अनेक। कहना कठिन, सुनना कठिन, समझना कठिन और जीवन में उतारना तो और भी कठिन है, ऐसा बताया गया है। बात बिल्कुल ठीक है। श्रद्धा की गायें लाइए, सत्कर्म का चारा खिलाइए, भाव के बछड़े से गाय को पिन्हाइए, निर्मल मन के अहीर के द्वारा विश्वास के बर्तन में अहिंसा का दूध दुइये, उसे निष्कामता की अग्नि पर पकाइए, दही जमाइए, मथिए और वैराग्य का मक्खन निकालिए। मक्खन में दही की जो थोड़ी खटास रह जाती है उसे भी योग की अग्नि पर पकाकर निकालिए। ममता की खटास को निकालिए, चित्त का दीपक बनाइए और तीन अवस्था और तीन गुणों की बत्ती बनाइए।
फिर चित्त के दीपक को समता की दीवट पर जमा कर रखिए। दीपक में विज्ञान का घृत भरिए और जलाइए। उससे जब दिव्य प्रकाश निकलेगा तो अंधेरा दूर होगा। कितनी लंबी प्रक्रिया है। अभी तो निर्मल मन अहीर निज दासा की ही चर्चा हम पिछले प्रसंगों से कर रहे हैं। इतना प्रयत्न करके दीपक जलाने के बाद भी निश्चिंत न हो जाइए, क्योंकि अगर कोई उसे बुझा दे तो सारा प्रयत्न व्यर्थ हो जाएगा। गोस्वामी जी कहते हैं कि जब कोई व्यक्ति इस ज्ञान के दीपक को जलाने की चेष्टा करता है, उस समय अविद्या माया प्रवेश करती है और अपने अंचल के द्वारा उस दीप को बुझा देती है और तब फिर से अंधेरा हो जाता है और बेचारा जीव जहाँ का तहाँ रह जाता है। इस प्रसंग की पूरी व्याख्या यदि मैं करूँ तो 10-20 वर्ष यही प्रसंग रखें और हम सब लोगों की आयु उतनी लंबी हो तो उसकी पूरी व्याख्या संभव है। परंतु यदि इसको सूत्र के रूप में हृदयंगम करना चाहें तो सूत्र क्या है? ज्ञानदीपक प्रसंग में जितने सद्गुण बताए गए हैं, वे सब के सब मनु जी और दशरथ जी के चरित्र में विद्यमान हैं। इतने प्रयत्न के बाद तो श्री राम का अवतार और विवाह हुआ, परंतु सुख के उस क्षणों में मंथरा ने कैकई जी को ऐसा पाठ पढ़ाया कि दीपक जलते जलते बुझ गया। मंथरा अविद्या है। जोग सिद्धि फल समय जिमी जति ही अविद्या नास। माया के दो भेद हैं, विद्या माया और अविद्या माया। मंथरा मानो साक्षात अविद्या माया है। भगवान श्री राम ने लक्ष्मण जी के प्रश्न करने पर बताया कि जो भेद बुद्धि है उसी का नाम है अविद्या माया। मैं और मेरा, तू और तेरा, बस यही वस्तुतः अविद्या माया है। मैं अरु मोर तोर तय माया, जही बस कीन है जीव निकाया। संसार के सारे जीव जो बेचारे बंधे हुए हैं, वे इसी से बंधे हुए हैं। यह भेद बुद्धि ही सबसे बड़ी गांठ है। भरत श्री राम जी के अंश हैं। भगवान ने आकाशवाणी में कहा था कि मैं अंशों सहित अवतार लूँगा, अंशन सहित मनुज अवतारा। ईश्वर का अंश जीव है तो व्यवहार में आध्यात्मिक तत्व की दृष्टि से मान लें कि श्री राम साक्षात ईश्वर हैं और श्री भरत जीव हैं, तथा दोनों का संबंध न केवल सुंदर और मधुर है, बल्कि दोनों में एकता की पराकाष्ठा है। अंश और अंशी दोनों बिल्कुल एक जैसे ही होते हैं। यह भी वर्णन है कि श्री राम और श्री भरत देखने में बिल्कुल एक जैसे थे, यहाँ तक कि देखने वाले उनको पहचान नहीं पाते थे कि कौन राम है और कौन भरत। भरतु राम ही की ही, भरतु राम ही की अनुहारी, सहसा लखी न सकही नर नारी। श्री राम की भरत से अभिन्नता कह लीजिए या ब्रह्म की जीव से अभिन्नता कह लीजिए, दोनों का तात्पर्य एक ही है। श्री राम तो ऐसा मानते हैं कि मुझमें और श्री भरत में रंच मात्र भेद नहीं है। उत्तरकांड में श्री भरत के मन के मन में संत के लक्षणों को जानने की इच्छा हुई, पर वे इतने संकोची हैं कि प्रश्न नहीं कर सके। यहाँ ज्ञान और भक्ति का बड़ा अद्भुत समन्वय है। श्री भरत और भगवान राम अभिन्न हैं, पर व्यवहार में श्री भरत इतने संकोची हैं कि प्रश्न पूछ नहीं पाए। ईश्वर और जीव की अभिन्नता होते हुए भी श्री भरत अंश के रूप में एक भक्त का जीवन स्वीकार किए हुए हैं। वे भक्त के रूप में इतने संकोची हैं कि प्रभु की ओर आँख उठाकर देखने में भी संकोच करते हैं। तब श्री हनुमान जी ने कहा, नाथ भरत कछु पूछन चाही, प्रश्न करत मन सकुचत अहही। श्री राम ने एक ही वाक्य में हनुमान जी की भी प्रशंसा कर दी और श्री भरत की भी। उन्होंने जो कुछ कहा वह तात्विक सत्य है। तुम जानु कपि मोर सुभाऊ, भरत ही मोहि कछु अंतर काऊ। हनुमान, तुम तो मेरा स्वभाव जानते हो कि भरत में और मुझमें कोई रंच मात्र भी भेद नहीं है। यही तत्व ज्ञान है। प्रभु अंशी हैं, भरत अंश हैं। दोनों देखने में एक जैसे हैं और व्यवहार में एक दास है और दूसरे स्वामी हैं। हनुमान, तुमसे बढ़कर इस सत्य को कौन जानता है कि भरत में और मुझमें कुछ भी भेद नहीं है। दोनों की प्रशंसा हो गई। हनुमान ज्ञानी और भरत अभिन्न है। प्रभु ने पूछा कि भरत, तुम्हारे मन में क्या शोक, क्या मोह, क्या संदेह है? तुम बताओ, मैं उसे तुरंत दूर करूँ। श्री भरत कह सकते थे कि मेरे मन में यह मोह हो गया है, यह भ्रम हो गया है, परंतु श्री भरत ने ऐसा नहीं कहा, बल्कि उत्तर में श्री भरत ने जो वाक्य कहा वह श्री भरत के स्वभाव से मेल नहीं खाता। रामायण में एकमात्र यही ऐसा प्रसंग है जहाँ भरत जी ऐसा वाक्य बोलते हैं। नहीं तो श्री भरत जी सदैव ऐसी ही भाषा बोलते हैं कि मोहि समान को पाप निवासु, जही लगी सीय राम बनवासु, कपटि कुटिल मोहि प्रभु चीन्हा, ताते नाथ संग नहीं लीना, जो करनी समुझै प्रभु मोरी, नहीं निस्तार कलप सत कोरी। ऐसा लगता है कि श्री भरत जी विनम्रता और दैन्य के रूप हैं। श्री भरत जी सदा अपनी निंदा ही करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यही एक ऐसा प्रसंग है कि जहाँ श्री भरत ने ऐसी बात कह दी कि जिसकी आशा किसी को नहीं थी। श्री भरत ने कहा कि प्रभु, मेरे अंतःकरण में शोक, मोह और संदेह कभी आ सकता है क्या? इतना ही नहीं, यहाँ तक कह दिया कि जागृत अवस्था की बात ही क्या है, स्वप्न में भी मेरे मन में शोक, मोह एवं संदेह नहीं हो सकता है। लक्ष्मण जी भी चौंक कर देखने लगे कि भरत जी ऐसी भाषा तो कभी नहीं बोलते थे। आश्चर्य है कि अपने को निरंतर सबसे बड़ा पापी कहने वाला आज दावा करता है, नाथ न मोहि संदेह कछु, सपने हूँ शोक न मोह, केवल कृपा तुम्हारी कृपा आनंद संदोह। किसी ने भरत जी से पूछा कि आज अचानक आप बदल कैसे गए? भरत जी ने कहा कि प्रभु का वाक्य सुनो कि प्रभु ने यह घोषणा कर दी कि भरत में और मुझमें कोई भेद नहीं है, तो मैं यदि यह स्वीकार करूँ कि मुझमें मोह, शोक तथा संदेह है तो प्रभु में ही वे विद्यमान होंगे। यदि मैं प्रभु से अभिन्न हूँ तो शोक, मोह तथा संदेह न तो प्रभु में है और न मेरे में। सुनकर प्रभु प्रसन्न हो गए कि चलो, तुमने आज वेदांतियों की भाषा का प्रयोग किया जो भक्तों की भाषा से अलग है। भक्त लोग जब प्रार्थना करते हैं तो कहते हैं पापो हम पाप कर्मा हम पापात्मा पाप संभवः। भक्त उपर्युक्त प्रकार का श्लोक पढ़ा करते हैं और वेदांतियों की भाषा आपने सुनी होगी, वे सोहम और शिवोहम की बात करते हैं और दोनों में कभी-कभी बड़ी टकराहट भी होती है। ऐसा लगता है कि दोनों में बड़ा अंतर है, परंतु बहुत बढ़िया बात कही गई कि जब हम भगवान के सामने निवेदन करते हैं कि हम पापी हैं तो यह मानकर करते हैं कि भगवान के समक्ष जाते ही समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। एक ही क्षण में जब आप यह श्लोक बोलेंगे तो आपके मन में दो तरह की भावनाएँ होंगी। भगवान के समक्ष पहुँचे तो उन्होंने कहा कि पापोहम, परंतु भगवान के समक्ष यह कहने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि हाँ, मैं पापी तो था, लेकिन जब प्रभु आपके सामने अपने को खड़ा कर दिया तो मेरे समस्त पाप नष्ट हो गए। और यदि आपको यह अनुभव नहीं हो रहा है तो आप दर्शन का अपमान कर रहे हैं। बाली ने भगवान से पूछा कि आपने मुझको छिपकर क्यों मारा? भगवान ने कहा कि बाली, भगवान जब मारता है तो छिपकर ही मारता है, यह आध्यात्मिक भाषा है। वृक्ष की आड़ में क्यों गई? विनय पत्रिका में वृक्ष को कर्म बताया गया है। ईश्वर हमको प्रत्यक्ष कभी नहीं दिखाई देता है। कर्म के वृक्ष की आड़ में ईश्वर छिपा हुआ है। कर्म सामने है और ईश्वर आड़ में है, और वहीं से ईश्वर कर्म का फल दे रहा है। भगवान ने गिना दिए कि तुमने ये कुकर्म किए और उन्हीं का फल मैंने दिया। तुम मानते हो कि मैं ईश्वर हूँ तो ईश्वर की तरह मैंने तुम पर प्रहार किया। भगवान ने बताया, अनुज वधु भगिनी सुत नारी, सुन सठ कन्या सम ए चारी, इन इन ही कुदृष्टि बिलोकई जोई, ताही बधे कछु पाप न होई। ईश्वर का काम यही है कि जो जस करई सो तस फलु चाखा।
बाली ने प्रभु से कहा कि आपने बात तो बिल्कुल ठीक कही, पर मेरे मन में एक संदेह हो गया। प्रभु, आप यह बताइए कि मैं पापी था कि मैं पापी हूँ? मैं पापी था, इसमें कोई संदेह नहीं, आपने बता भी दिया, पर आपके सामने खड़े होने पर भी मेरा पाप बचा रह गया क्या? तब तो यह आपकी घोषणा के विपरीत हो गया। सुनहु राम सुनहु राम स्वामी सन, चल न चातुरी मोरी, प्रभु अजहु मैं पापी, अंत काल गति तोरी। आप तो स्वयं यह घोषणा कर चुके हैं कि सन्मुख होई जीव मोहि जब ही, जन्म कोठि अघनास ही तब ही। आपने तो मेरे एक ही जन्म का पाप गिनाया और आपका कहना यह है कि करोड़ों जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। मेरा पाप क्या इतना बड़ा है कि जो आपके दर्शन के बाद भी मिटा नहीं? प्रभु ने तुरंत बाली के सिर पर हाथ रख दिया कि अब तुम बिल्कुल पवित्र हो गए। अभिप्राय यह हुआ कि यदि विचार करके देखिए तो दोनों भाव वस्तुतः एक दूसरे के पूरक हैं। हम भगवान के पास पापी बनने के लिए थोड़े ही जाते हैं। हम जब अपने आप को पापी कहते हैं तो निष्पाप होने के लिए पापी कहते हैं। भगवान की दृष्टि पड़ते ही अब मेरे समस्त पाप नष्ट हो गए, ऐसा अनुभव होना चाहिए। दोनों में कोई विरोध नहीं है। श्री भरत के चरित्र में यही बात है। श्री भरत अपने आप को न जाने क्या क्या कहते हैं, लेकिन भरत की भावना यह है कि प्रभु स्वयं यह कहते हैं कि मुझमें और भरत में कोई अंतर नहीं है। फिर जो दोष प्रभु के अंतःकरण में नहीं है, वे मेरे अंतःकरण में कहाँ से आएँगे? प्रभु ने कहा कि हाँ, इतने दिनों के बाद तत्व ज्ञान और वेदांत की भाषा तुम्हारे मुख से निकली, परंतु फिर भरत अपने स्वरूप में आ गए, हाथ जोड़ने लगे, चरणों में गिर गए। प्रभु ने पूछा, जब तुम में और मुझमें भेद ही नहीं है तो कौन किसको प्रणाम कर रहा है? भरत जी ने कहा कि इस प्रकार का जो बोध है यह मेरे पुरुषार्थ का परिणाम नहीं है, तब काहे का है? नाथ न मोहि संदेह कछु, सपने हूँ शोक न मोह, केवल कृपा तुम्हार ही कृपानंद संदोह। आप सच्चिदानंद घन हैं, इस नाते आपने कृपा करके जो मुझसे अपनी अभिन्नता की बात कही, उसी दृष्टि से विचार करके देखें तो मेरे अंतःकरण में कहीं शोक, मोह, भ्रम नहीं है। इसका सीधा सा तात्पर्य यह है कि जब हमें भिन्नता की अनुभूति होती है, जब हम व्यक्ति होते हैं, जब अपने को जीव के रूप में देखते हैं और जब अपने कर्मों की ओर दृष्टि जाती है, तब हमें कुछ और दिखाई देता है। लेकिन जब हम भगवान से अपने संबंधों की ओर दृष्टि डालते हैं तो हमें वही बोध होता है जो श्री भरत के मन में हुआ। यह है श्रेष्ठतम बोध स्वरूप, भगवान श्री राघवेंद्र और श्री भरत की अभिन्नता का रूप। श्री भरत दास भी हैं और एक भी हैं। तत्वतः दोनों एक हैं, परंतु व्यवहार में भिन्न हैं। रामायण का सिद्धांत यही है।
तत्व ज्ञान में ब्रह्म से अभिन्न बनकर रहिए, पर व्यवहार में तो भक्त बनकर ही रहिए। भक्त बनकर रहना ही ठीक है। सो हम अपने अंतःकरण का तत्व हो सकता है, पर दासो हम श्री भरत का व्यवहार है। यही रामचरितमानस की मान्यता है, जो भरत के चरित्र में दिखाई देती है। अभिन्नता कितनी है, देख लीजिए। मंथरा कौन है? मंथरा है भेद बुद्धि, और वह श्री राम और श्री भरत को अलग अलग मानती है। महारानी कैकई के बेटे हैं भरत, और उनकी सौत कौशल्या के बेटे हैं श्री राम। राम और भरत दो सौतों के अलग अलग पुत्र हैं। विचार करके देखें तो दोनों राम और भरत अभिन्न हैं, परंतु स्थूल दृष्टि से यदि माँ पर दृष्टि डालें तो भिन्न हैं, पर पिता पर दृष्टि डालें तो अभिन्न हैं। हमारे पुराणों ने इसी बात को स्पष्ट किया है। देवता और दैत्य भिन्न हैं कि अभिन्न? अदिति के पुत्र हैं देवता और दिति के पुत्र हैं दैत्य। माँ की दृष्टि से भिन्न हैं, पर पिता एक ही हैं कश्यप, तो बाप की दृष्टि से अभिन्न है। यदि मंथरा यह देखती कि राम और भरत दोनों ही महाराज दशरथ के पुत्र हैं, अभिन्न हैं, तो सारा झगड़ा ही समाप्त हो जाता, पर वह वहाँ नहीं देखती जहाँ से अभिन्नता का बोध होता है। वह तो वहाँ देखती है जहाँ से भिन्नता दिखाई देती है। यही दृष्टि का भेद है। अगर हम मूल तत्व पर दृष्टि डालेंगे तो हमें अभिन्नता का अब अनुभव होगा, और अगर व्यवहार में देखें तो वह एक ही मूल तत्व अपने अलग अलग अंशों के रूप में अभिव्यक्त हो रहा है। उसको देखेंगे तो भिन्नता होगी। भेद की दृष्टि से देखें तो चाहे जितना भेद बढ़ा लें कि ब्राह्मण हैं कि क्षत्रिय हैं कि वैश्य हैं कि शूद्र हैं, फिर ब्राह्मणों में भी भेद कर लीजिए, सरयू पारीण हैं, सनाडय हैं कि कान्यकुब्ज हैं। कान्यकुब्जों में भी भेद कर लीजिए कि जैसा हमारे उत्तर प्रदेश में है कि दस विश्व हैं, दस बिस्वा हैं कि बीस बिस्वा हैं कि पंद्रह बिस्वा हैं। इस तरह से जितना आप चाहें उतना भेद बढ़ाते जाइए, भेद का कोई अंत नहीं है। पर सबको समेट कर अगर केवल इस बात पर दृष्टि डालें कि यह ठीक है कि अलग अलग वर्णों में जन्म हुआ, अलग अलग जाति में जन्म हुआ, सब बंधे हुए दिखाई दे, बटे हुए दिखाई दे रहे हैं, पर इन सब के मूल में कौन है? बस जब मूल पर दृष्टि जाए और यह दिखाई दे कि वह एक ही ईश्वर अपने को अनगिनत रूपों में प्रकट कर रहा है, तो परिणाम होगा कि हम ऊपर की ओर देखेंगे। यदि नीचे की ओर देखेंगे तो झगड़ा बढ़ेगा, और ज्यों-ज्यों ऊपर उठते जाएंगे त्यों-त्यों सबके मूल में उस एक ही अभिन्न तत्व का साक्षात्कार होगा। परंतु मंथरा तो वही देखती है कि जहाँ से भेद प्रतीत होता है। मंथरा रोज कथा सुनती थी। बड़ी विचित्र बात है।
कथा श्रवण मात्र से व्यक्ति बदल जाता हो, ऐसी बात नहीं। कुछ श्रोता तो सुनते हैं अपने मन की बात पकड़ने के लिए, अपनी बात का समर्थन ढूँढने के लिए, केवल उसी को ग्रहण करेंगे जिसमें उनको लगेगा कि यह हमारी बात का समर्थन करने वाली बात है। मंथरा इसी दृष्टि से कथा सुनती थी। जब कैकई जी को भड़काया तो लगी पुराणों और इतिहासों की कथा सुनाने। पुराणों में सौतों को लेकर जितने झगड़े हुए थे वे सब सुना दिए। उस सौत ने उसके लिए यह किया, उस सौत ने यह किया, बस कौशल्या भी तुम्हारे लिए वही करने वाली है। यही कथा का अर्थ है क्या? कदरू बिन तही दीन दुखू, तुम ही कौशल्या देव, भरतु बंदी ग्रह से ही, लखनु राम के नेव। बड़ा अनर्थ होने वाला है, मंथरा मिट नहीं गई। आज भी मंथरा का राज्य सारे संसार में छाया हुआ है, प्रत्येक घर में छाया हुआ है, प्रत्येक परिवार में छाया हुआ है, प्रत्येक व्यक्ति के मन में छाया हुआ है। अगर कहीं भेद बुद्धि है तो पहचानने में भूल मत कीजिए। अभेद और भेद में क्या अंतर है? जब भगवान राम को यह समाचार मिलता है कि राज्य तो श्री भरत को मिलने वाला है तो बड़े प्रसन्न हो गए। क्यों प्रसन्न हो गए? अगर श्री राम को लगता कि भरत मेरी सौतेली माँ का बेटा है, जिसको राजा बनाया जा रहा है, तब तो दुखी हो जाते। पर श्री राम ने कैकई जी से यही कहा कि माँ, मुझमें और भरत में तो वही संबंध है जो शरीर और प्राण में है। कोई वस्तु शरीर को मिलेगी तो प्राण की रक्षा होगी, और प्राण की रक्षा होगी तो शरीर को मिलेगा। एक वाक्य में सब कह दिया, भरतु प्राण प्रिय पावही राजू। मूल तत्व यह है कि भगवान राम और भरत अभिन्न हैं, जीव ब्रह्म का अंश है। इतना होते हुए भी यह भेद बुद्धि विद्यमान है और यह निरंतर व्यक्ति के अंतःकरण में दूरी की सृष्टि करती है। अब यहाँ क्रम बताया गया है और वह क्रम क्या है? बुद्धि में तो आ गया भेद और तब मंथरा कैकई के पास जाती है। पूछे सी लोगन काह उछाऊ, राम तिलक सुनि भा उरदाहु। कैकई जी मंथरा से प्रभावित हो जाती हैं। जिस समय भेद बुद्धि से मंथरा का संस्पर्श होता है, तब कैकई के मन में किस प्रकार का परिवर्तन होता है, यह बड़ी मनोवैज्ञानिक बात है। जब मंथरा से समाचार मिला कि कल राम का राज्याभिषेक होने वाला है तो सुनकर प्रसन्न हो गई और बोली कि राम तिलक जो साच हूँ काली, देव मागु मन भावत आली। पर बाद में कैकई बदल कैसे गई? क्या कमी थी कैकई जी में? उनमें बड़ी उदारता थी, बड़ी प्रियशीलता थी, बड़े गुण थे, लेकिन भेद बुद्धि उनके अंतःकरण में भी थी। भेद बुद्धि से अच्छे काम भी होते हैं और बुरे काम भी। यह बड़ा विचित्र व्यवहार है भेद बुद्धि का।
ऐसा नहीं कि सदा भेद बुद्धि से भरा बुरा ही होता है। कोई आपसे मिलने आया और आप उठकर खड़े हो गए, आपका लड़का आया तो खड़े नहीं हुए, किसको अधिक महत्व दिया? उस समय संस्कार यह कहता है कि बेटा तो मेरा है, पर ये तो पराए हैं, इनका सम्मान करना चाहिए। पुत्र से यह भिन्नता की अनुभूति हो रही है और जो दूसरा सामने आया उससे भिन्नता की। इस प्रकार यही भिन्नता कभी अच्छा व्यवहार भी कराती है और कभी यही भिन्नता जब द्वेष के रूप में बदलती है तो अनर्थ करती है। यह स्पष्ट है कैकई जी में सब कुछ बढ़िया था, परंतु भेद बुद्धि थी। मंथरा ने यह दिखाकर उसी का तो पता लगाया। प्रारंभ में तो कैकई जी ने मंथरा को इतना फटकारा कि यदि तूने ऐसी बात कही तो मैं तेरी जीभ कटवा दूंगी, परंतु मंथरा साधारण नहीं थी। उसने सोचा कि मैं उसने सोचा कि अच्छा मैं देखती हूँ कि कितनी गहराई में आप हैं। उसने टटोला तो भेद बुद्धि मिल गई, पर वह अच्छी भेद बुद्धि थी। भेद बुद्धि के दो पक्ष हैं, अच्छी और बुरी। एक पक्ष सद्व्यवहार और सद्गुण है और दूसरा पक्ष ही राग और द्वेष बन जाता है। मंथरा ने पूछा कि आप सौत के बेटे को क्यों राज्य देना चाहती हैं? कैकई ने कहा कि मंथरा, तुम्हें पता नहीं है क्या, कौशल्या सम सब महतारी, राम ही सहज सुभाए पियारी। राम में भेद बुद्धि नहीं है, राम सब माताओं को समान चाहते हैं, पर कैकई जी में भेद बुद्धि क्या है? यह उनका अगला वाक्य बताता है, मुँह पर करही स्नेहु विशेषी, मैं करी प्रीति परीक्षा देखी। सब माताओं को बराबर चाहते हैं, पर मुझे अधिक चाहते हैं। और भी कहा कि तुम्हें पता नहीं है, पर मैं तो राम को इतना चाहती हूँ कि पूजा करने के बाद ब्रह्मा से यही वरदान मांगती हूँ कि अगला जन्म हो तो राम मेरा बेटा बने। यहाँ कैकई की बात कैकई की बात से ही कट रही है। राम अपनी सौत का बेटा होते हुए भी आपको अधिक चाहते हैं, तो अगले जन्म में यदि राम आपका बेटा बना और उस जन्म में भी आपकी कोई सौत हुई तो राम आपकी अपेक्षा उसको अधिक चाहे, तो राम को बेटा बनाने में आपको कोई लाभ हुआ या नहीं? मंथरा ने कहा कि राम चाहे कितना भी तुमको चाहे, पर संसार में सब लोग राम को कौशल्या का बेटा ही कहेंगे, तुम्हारा नहीं। यह है मैं मेरे का चक्कर। मैं अरु मोर तोरते माया, जही बस कीन है जीव निकाया। राम चाहते तो बहुत हैं, मुझे सम्मान भी बहुत देते हैं, परंतु यह ठीक है कि वे असली बेटे तो कौशल्या के ही हैं, मेरे नहीं। व्यवहार बढ़िया करने से मेरे बेटे कैसे हो जाएंगे? मंथरा ने सोचा कि कोई बात नहीं, जब इतनी भेद बुद्धि है तो मन को उलटने में देर नहीं लगेगी। देखो मैं कैसे पलटती हूँ। फिर तो सारी योजनाओं पर पानी फिर ही गया।
श्री भरत ने राम राज्य बन जाने के बाद भी कैकई जी को माँ कहकर नहीं पुकारा। प्रभु से नहीं रहा गया तो एक दिन भरत से पूछा कि भरत, तुम तो इतने उदार हो, फिर कैकई जी को माँ कहकर क्यों नहीं पुकारते? श्री भरत ने प्रभु के चरणों को पकड़कर कहा कि प्रभु, आपके मुख से माँ शब्द सुनने के बाद भी किसी दूसरे से माँ शब्द सुनने की इच्छा बची रह गई है क्या? यदि बची है तो आपके माँ कहने की महिमा का अपमान है। प्रभु ने कहा कि ठीक है, कैकई जी की इच्छा न भी बची हो तो भी यदि तुम माँ कहो तो क्या बुरा है? श्री भरत जी ने कहा कि प्रभु, माँ शब्द कितना ही अच्छा क्यों न हो, कैकई जी के लिए यह शब्द कुपथ्य है। सारा अनर्थ उन्होंने यही कहकर तो किया कि भरत मेरा बेटा है और आप कौशल्या के बेटे हैं। मैं फिर से उन्हें माँ कहूँ और फिर से वही भेद बुद्धि पैदा हो जाए तथा फिर कोई झंझट खड़ी हो जाएगी, इसीलिए माँ कहना ही ठीक नहीं है। कैकई जी में सब गुण हैं, परंतु भेद बुद्धि नहीं मिटी है। मंथरा उनकी भेद बुद्धि के दूसरे रूप को उभार देती है। मंथरा ने कहा कि कभी ऐसा रहा होगा जब राम आपको अधिक चाहते थे, परंतु अब रहा प्रथम अब ते दिन बीते, समऊ फिरे रिपु होई पिरीते, भानु कमल कुल पोष निहारा, बिनु जल जारी करई सोई छारा, जरी तुम्हारी चह सवती उखारी, रुंधहु करी उपाय बरबारी। ऐसा भाषण दिया। राम तो आपको अधिक चाहने का दिखावा करते थे। राम राजा बनेंगे तो भरत को कारागार में डाल दिया जाएगा और आपको सौत की सेवा करनी पड़ेगी। बस कैकई जी ने कहा कि अच्छा, राम बदल गए तो अब मैं भी बदल जाती हूँ। यदि राम अपनी माँ को अधिक चाहने लगे तो मैं भी अपने बेटे को अधिक चाहूँगी। भेद बुद्धि बढ़ गई। यही भेद बुद्धि जब अंतःकरण में जागृत होती है तो जो जो स्थिति कैकई जी के मन की हुई वही सबकी हो जाती है। तब मंथरा ने पाठ पढ़ाया कि जब महाराज श्री रात्रि के समय आपके पास आए तो आप उनसे इस भवन में मत मिलिए, आप कोप भवन में जाकर बैठ जाइए। याद रखिए कि जब भी मंथरा जीवन में आती है तो हम भी कोप भवन में बैठ जाते हैं। क्रोध क्यों आता है? रामायण में सूत्र दिया गया कि क्रोध की द्वैत बुद्धि बिनु, द्वैत की बिनु अज्ञान। जब भी क्रोध आएगा तो भेद बुद्धि से आएगा। भोजन करते समय दांत से जीभ जब दब जाती है, पैर से पैर को चोट लग जाती है, परंतु हमको न तो दांत पर क्रोध आता है और न ही पांव पर। क्यों? दांत और जीभ दोनों आपके हैं, दोनों में अभेद है, और दूसरे से जरा सा धक्का लग जाए तो क्रोध आ जाता है।
यदि बोलेंगे नहीं तो कम से कम घूर कर ज़रूर देखेंगे। सूत्र यह है कि बिना द्वैत के, बिना भेद बुद्धि के क्रोध कभी नहीं आएगा। इसीलिए जब तक मंथरा ने कैकई जी में भेद बुद्धि जगा नहीं दिया, तब तक वे कोप भवन में नहीं गई। कोप भवन में दशरथ जी को भी जाना पड़ा। वे तो समझते थे कि इस समाचार को सुनकर कैकई जी बड़ी प्रसन्न होंगी, पर आने पर पता लगा कि वे तो कोप भवन में बैठी हुई हैं। अब भी अगर महाराज श्री दशरथ लौट आते और दूसरे दिन राम राज्य बन जाता तो बन जाता, परंतु ऐसा नहीं हुआ। ज्ञान दीपक में प्रसंग आता है कि अनेक साधन करने के बाद दूध मिलता है, तब दूध को दही बनाइए, दही से फिर मक्खन। तो महाराज श्री दशरथ के चरित्र में दूध तक तो बात पहुँच गई, पर मक्खन और घी तक बात नहीं पहुँची। तब मथी काढ़ी ले नवनीता, विमल विराग सुभग सुपुनीता। दीपक तब जलेगा जब पहले वैराग्य का मक्खन बन जाए और उसको ज्ञान के घृत के रूप में बदल दिया जाए। महाराज श्री दशरथ में और तो सारे सद्गुण हैं, बड़े श्रद्धालु थे, बड़े सत्कर्म किए थे, बड़े विश्वासी थे, सब कुछ था, पर वैराग्य नहीं था। इसके साथ साथ और भी कमी थी। कैकई जी के महल में क्यों गए? कौशल्या जी या सुमित्रा जी के महल में क्यों नहीं गए? इसीलिए कि कैकई जी की सुंदरता के प्रति उनके मन में आसक्ति थी। सौंदर्य का आकर्षण वे छोड़ नहीं पाए। कैकई जी से कहने लगे कि जानसी मोर सुभाव बरोरू, मनु तव आनन चंद चकोरू। तुम्हारा मुख चंद्रमा है और मैं चकोर हूँ। दशरथ जी मनु थे और जब मनु के सामने श्री राम प्रकट हुए तब राम को उन्होंने पुत्र रूप में देखा तो मनु चकोर बन गए। सरद मयंक बदन छवि सीवा। भगवान राम का मुख पूर्ण चंद्रमा है और मनु चकोर बनकर देखने लगे। इसका अभिप्राय क्या है? जब कोई कामचंद्र का भी चकोर बने और रामचंद्र का भी चकोर बने तो यह कैसे हो सकता है? दोनों में से एक का ही चकोर बना जा सकता है। पर दशरथ जी कभी कामचंद्र के भी चकोर बन जाते थे, परंतु जहाँ राम तहाँ काम नहीं, जहाँ काम नहीं राम। और जहाँ कामचंद्र के चकोर बने कि सारा अनर्थ हो गया। अभी पूरी तरह से वासना नहीं मिटी, भोग की आसक्ति पूरी तरह से नहीं मिटी। गोस्वामी जी ने तो यहाँ तक कहा कि जैसे मक्खन को आग पर पकाते हैं, वैसे ही वैराग्य को योग की आग पर पकाइए। पूछा गया कि जब वैराग्य आ गया तो फिर भी कुछ बाकी रह गया क्या? उत्तर है हाँ, ममता मल जरी जाई। वैराग्य के बाद भी यदि यह भाव आ गया कि मैं वैराग्यवान हूँ तो अभी यह अभिमान मिटना बाकी है। पहले कितनी कठिनाई से वैराग्य लाइए और फिर मैं वैराग्यवान हूँ इसको भूल जाइए। महाराज श्री दशरथ का कैकई जी से वार्तालाप होता है और कैकई जी ने कहा कि आप भरत को राज्य दीजिए और राम को चौदह बरस का वनवास दीजिए।
श्री राम और भरत जी अभिन्न हैं, उनमें दूरी उत्पन्न करने का कार्य मंथरा से आक्रांत कैकई जी करती हैं और वे यह मानकर चलती हैं कि वस्तुतः दोनों में भिन्नता है, भेद है। महाराज दशरथ ने बड़ा सुंदर सूत्र दिया था कि मेरी दृष्टि में तो श्री राम और श्री भरत में कोई भेद नहीं है। मोरे भरतु राम दुई आँखी, सत्य कहूँ करी संकरु साखी। जैसे दो आँखों में क्या कोई व्यक्ति भेद करता है, वैसे ही चाहे राम राजा बने चाहे भरत, मेरे लिए भिन्नता नहीं है। पर कैकई जी कहती हैं कि मैं तो राम को वन भेज कर रहूँगी तथा प्राण और शरीर में दूरी उत्पन्न कर देने का कार्य यही कैकई जी ने किया। अभिन्नता जिनका स्वरूप है उनको अलग अलग कर देती है, अर्थात भरत अयोध्या में रहेंगे, राम वन में रहेंगे, भरत सिंहासन पर बैठेंगे। गोस्वामी जी ने सूत्र दे दिया कि इतनी बड़ी तैयारी करने के बाद भी राम राज्य बनना कितना कठिन है या तत्व ज्ञान होना कितना कठिन है। कवने अवसर का भयउ गयउ नारी विश्वास, जोग सिद्धि फल समय जिमी जति ही अविद्यानाश। तत्व ज्ञान में जो माया का विघ्न है उसका निराकरण श्री भरत जैसे व्यक्तित्व में ही होता है। इसे हम यूँ कह सकते हैं कि ज्ञान दीपक में जिन वस्तुओं की आवश्यकता है उनको अगर आप किसी एक व्यक्ति के चरित्र में ढूंढना चाहें तो श्री भरत के चरित्र में वह पूरी तरह से प्राप्त हो जाएगा। इसीलिए प्रकाश कब हुआ? चित्रकूट पहुंच करके। चित्रकूट क्या है? राम कथा मंदाकिनी चित्रकूट चित्तचारु। चित्त की भूमि चित्रकूट में श्री भरत का प्रवेश और जो अयोध्या से लेकर के चित्रकूट की यात्रा है वह मानो ज्ञान दीपक के लिए जो वस्तुएं चाहिए वह सब हैं। जैसी श्रद्धा चाहिए, जैसे सत्कर्म चाहिए, जैसा बर्तन चाहिए, जैसा दूहने वाला चाहिए, जैसा मक्खन चाहिए और जैसा घी चाहिए, उन सब का समावेश श्री भरत के जीवन में विद्यमान है। इसीलिए जब श्री भरत चित्रकूट गए तो कैकई और मंथरा ने जो भेद उत्पन्न कर दिया था वह भेद चित्रकूट में मिट गया। भरत और राम का मिलन हुआ, दोनों चुप हैं क्योंकि अभिन्न हैं। स्वयं अपने आप से कौन बोलता है? सूत्र दे दिया, को किछु कहई न को किछु पूछा, प्रेम भरा मन निज गति छूछा। ऐसा क्यों हुआ? परम प्रेम पूरन दो भाई, मन बुद्धि चित अहमिति बिसराई। न मन रह गया न बुद्धि रह गई, न चित्त रह गया न अहंकार रह गया। चित्त की भूमि में श्री भरत और श्री राम का ऐसा मिलन हुआ कि मानो जो भेद उत्पन्न किया गया था वह समाप्त हो गया और दोनों की अभिन्नता का पुनः दर्शन हुआ। इसीलिए तत्व ज्ञान की प्रक्रिया का सीधा सा तात्पर्य यह है कि हमारे अंतःकरण की भेद बुद्धि कैसे मिटे, ममता कैसे मिटे, अहमता कैसे मिटे, हमारे मन में शुचिता कैसे आए। इसकी बाद की चर्चा अगले प्रसंग में की जाएगी। नारायण नारायण।